नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपको रचना के आधार पर वाक्य भेद के विषय में बताऊंगा। जैसा कि आप पिछली कक्षा में आप अर्थ के दृष्टि से वाक्य भेद के विषय में जान चुके हैं, तो आइए अब जानते हैं रचना के आधार पर वाक्य भेद। रचना के आधार पर वाक्य भेद तीन होते हैं, सरल, संयुक्त और मिश्र। सरल वाक्य वह होता है जिसमें एक कर्ता और एक क्रिया होती है, उसे सरल वाक्य कहते हैं, या जिसमें एक उद्देश्य और एक विधेय होता है उसे सरल वाक्य कहते हैं। जैसे वह पढ़ता है, रमेश दौड़ता है, वह खाया, ये सब क्या है, इसमें एक ही कर्ता है और एक ही इसमें क्रिया है, इसलिए यह सरल वाक्य है। जैसे बच्चा रोते रोते चुप हो गया, ये सब क्या हुआ इसमें, ये सरल वाक्य है। अब आइए अब जानते हैं कि संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं, जिसमें एक से अधिक सरल वाक्य किसी योजक चिन्ह द्वारा जुड़े हों उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। योजक चिन्ह जो समुच्चयबोधक अव्यय होते हैं उसमें और, किंतु, इसलिए, परंतु, अथवा, या, ये सब हो सकते हैं। जैसे अभी मैंने आपको बचाया बताया कि बच्चा रोते रोते चुप हो गया। अब इसको हम जब संयुक्त वाक्य में बदलेंगे तो ये होगा बच्चा रोया और चुप हो गया। आप देख रहे हैं यहाँ पे और जो है, जो चिन्ह है, ये दो वाक्यों को जोड़ दिया, इसलिए समुच्चयबोधक संयुक्त वाक्य हो गया। अब आइए जानते हैं कि मिश्र वाक्य किसे कहते हैं। मिश्र वाक्य जिसमें एक प्रधान उपवाक्य हो और उसमें एक से अधिक सरल वाक्य आश्रित हो, उसे प्रधान, उसे जो है मिश्र वाक्य कहते हैं। जैसे वह लड़का कहाँ है जो कल दिखाई दिया था, या यदि वह परिश्रम करता तो सफल होता। आप देख रहे हैं कि एक कार्य दूसरे कार्य पे आश्रित हो जा रहा है। यदि रमेश आता तो सुन, सुनील जाता। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि जिसमें एक प्रधान वाक्य हो और उस पर एक आश्रित हो, तो ये जो है क्या होता है, उस पर ये हो जाता है मिश्र वाक्य। इसके जो चिन्ह हैं उसमें कि, जो, यद्यपि, जबकि, जिसका, जिसने, इस तरह के चिन्ह, ज्यों ही, इस तरह के चिन्ह इसमें आते हैं। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, बाकी से बाद में।